आम का नाम आते ही मुँह में पानी आ जाता है, पर क्या आपको पता है कि यहाँ के व्यापारी कुछ मुनाफे के खातिर इसमें जहर मिला रहे हैं? भारत में खाने की चीज़ों में खूब मिलावट की जाती है। खाने पीने की चीज़ों की क्वालिटी और क्वांटिटी बढ़ाने के लिए ऐसे खतरनाक केमिकल्स मिक्स किए जाते हैं जो सेहत के लिए जानलेवा बीमारियों के मुँह में धकेल सकते हैं। गर्मियाँ हैं और सीज़न आम का है, तो कारोबारी आम को जल्दी जल्दी पकाने के लिए जहरीले रसायन का इस्तेमाल कर रहे हैं। कैल्शियम कार्बाइड एक रासायनिक पदार्थ है जिसके इस्तेमाल पर भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने बैन लगा रखा है, फिर भी यहाँ के व्यापारी इसका उपयोग धड़ल्ले से कर रहे हैं। कैल्शियम कार्बाइड का उपयोग फलों को जल्दी पकाने के लिए किया जाता है। इस तरह के पके फल खाने से पेट में अल्सर, अनिद्रा, दिमाग की दिक्कत, तंत्रिका तंत्र की खराबी और लीवर की समस्या हो सकती है। इसके अलावे आपको सांस लेने में तकलीफ, सीने में दर्द, सिर दर्द, उल्टी और चक्कर आना जैसे लक्षण हो सकते हैं। दोस्तों, अब बात आती है कि ऐसे आमों की पहचान हम बाज़ार में कैसे करें। तो आइए जानते हैं कि कैल्शियम कार्बाइड से पके आम की पहचान कैसे करें। ऐसे आमों का रंग फीका होता है, कुछ हिस्से हरे, कुछ पीले और कुछ लाल रंग के हो सकते हैं, यानी ये पूरे पके हुए नहीं होते हैं। इन आमों में चमक होती है जो प्राकृतिक रूप से पके आमों में नहीं होती है। इनमें झुर्रियाँ अधिक हो सकती हैं। इन आमों में मिठास कम होती है। कैल्शियम कार्बाइड से पके आम बाहर से कठोर हो सकते हैं, भले ही वे अंदर से नरम क्यों ना हो। पकने के बाद भी ये आम असामान्य रूप से मुलायम हो सकते हैं। ये आम मौसम से पहले और बाद में बाज़ार में खूब मिलते हैं। यदि आप इनमें से किसी भी लक्षण को देखते हैं तो यह संभावना है कि आप कैल्शियम कार्बाइड से पके हुए आम खा रहे हैं और आप अपने सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। कोशिश करें कि ऐसे आमों को ना खाएँ ताकि आपका स्वास्थ्य ठीक रहे।